हाई एवरीबन तो कैसे आप सभी तो देखिए आजम डिसकास करेंगे कि इंकम सेटिफिकेट आखेर होता क्या है और कैसे आप इसके लिए अपलाई कर सकते क्या कि इंपोर्टन डॉकुमेंट्स है जो कि इसके लिए जरूरी है Actually income certificate को लेगे काफी students के comment आ रहे थे कि सरे income certificate होता क्या है कैसे बनता है तो मैंने सोचा क्यों ना इस वीडियो में एक income certificate का topic लेकर आऊ और वीडियो काफी important है सभी student के लिए चाया वो डियू सोल से बिलोग करते हो जहां उनसे income certificate मांगा गया और अगर आपको नहीं पता income certificate क्या है तो आज की वीडियो में डीटेल में पूरी जानकारी देंगे तो वीडियो सुरू करने से पहले चैनल पर नहीं हो सब्सक्राइब कर लो जो भी अपडेट रहेगा लेटेस्स आपको मिलता रहेगा तो देखिए अगर जैसा की income certificate जैसे की नाम से ही जाहिर हो रहा है इसका पूरा जो हिंदी में अनुबाद है आए प्रमार पत्र मतलभ की अकटीफिकेट होता है जो की आपकी आय को धर्यदर्स आता है मतलब आपकी income को बताता है की आपकी income है कितनी, तो income certificate जो होता है, वो दो तरीके का होता है, एक आपका होता है monthly income certificate, एक होता है आपका year wise income certificate, मतलब एक आपका सालाना income certificate, annual income certificate, एक आपका monthly income certificate, तो जाधा तर जो होता है, अगर आप school से belong करते हो, या college से belong करते हो, जाधा तर जो college या school होते है, ये income certificate आपसे त आपको फी रिफंड वगेरा का कोई भी फाइदा दिया जाता तब आपसे इंकम सर्टिफिकेट की डिमांड की जाती है या एड़िशन के टाइम पे भी आपसे इंकम सर्टिफिकेट मांगा जाता है तो इंकम सर्टिफिकेट आपसे महां मांगा जाएगा जहां पे आपको हो सकता है benefit दिया जाए या आपकी income जानने के लिए जो भी institute है जो भी college है आपसे डिमांड कर सकता है पर income certificate आज की time पर सबके लिए important है चाहिए आप admission field में जाओ चाहिए आप scholarship field में जाओ चाहिए बैस की scheme में जाओ जहां पर आप से income certificate महांगा जाओ आपको में सेटी वैद आपको main मोखिया और मतलब इकलिके मैं बतं Celsius आपके main मखिया का बंक जैसे आपके लिए अग्जीन के अ पूरे family का जिक्षछन होता हमें हर members की salary क्या होती आजिसके जो बंदा आपके ol M Watch भाएर है जो भी मेंन है तो उनकी सेल्धी उसमें लिखी रहती है जौप क्या करते है सालाना इंकम आप कितना कमात ओ सफूरी फैमली मिलाके लोगे अपका स्विय डिकलेसन होता है तो समझ में क्या होता है सिंपल सा यह है कि इसके अंदर आपकी आय का जिक्र होता है कि पूर फैमिली की जितनी इंकम होती है उसके अंदर मैंसन होती है अब बात कर लेते हैं इसके लिए आप अपलाई कैसे कर सकते हैं तो देखिए अगर आप दिल्ली से बिलॉंग करते हो दिल्ली से आप आसानी के साथ इंकम सर्डिपिकेट बनबा सकते हो पहले जो इंकम सर्डिपिक करना होता है डॉकुमेंट की में बात कूँ तो डॉकमेंट आपसे आपका आधार कार्ड पैन कार्ड आपकी दो प्रासवर्ट साइज फोटो कॉपी और डैन आपका जहां रहते हो मांका रेंट पुरूब लगेगा ठीक अगर आपके नाप में मकान है तो आपका बिजली का बिल लग जाएगा पूरा डीटेल जो बेसी डीटेल है डाली जाएगी एक आपका फॉर्म होता है जिसे कहते सैल्फ डिकलेरेशन फॉर्म वह आपको उसी ओनलाइन बैपसर्ट पर मिलेगा इडिस्टिक की साइड पर ठीक है और यह जो इडिस्टिक की साइड बता रहा बट जो इसे इस्सẫnफ़ करती है वो डिल्ली गवर्मेंट या स्टेट गवर्मेंट इसको इसको सकती अन्दर इसका इंडर्वेर होता है कि आपका सयल्फ डेटेकलेशन फॉर्म लगता है इसमें तो कि आप ऑन लाइन डा Guide करोगे उसको फिल करो गो गो समें लिखोगे मेर साल आना इनका मिटनी मेरी तोटल फेमली की मिटनी दालोगे और एक चीज़ और अगरा आप इसके लिए आप इसके लिए आपईधन कर सकते हो इसकी जो फीज जाती हो पंदा से बीस उरपे आइधिंग जाती है सरकारी फीज बट अगर आप साइबर कैफ से कर बाओगो तो सबसे बड़ी चीज किसका होना जरूरी है देंकि अगर आप स्टूडेंट तो सुंडेंट काल से लगाना है जो जॉब rotate है तब कर रहे हैं जब आपके आप अगर अपना लेखा नहीं हो तो फिर सब्सक्राइला सक करें अगर शोंड estok कितने जिन में आ जाता है जब आपके इसू हो जाता है मैसेज आता है आप इसको ऑनलाइन डाउनलोड कर सकते हो तो आसानी के साथ यह बन जाता है कोई दिक्कर वाली बाप नहीं है हाँ एक जोर मैं आपको नोड करना बता न भूल गया था एक आप से माप पर प्रूब तो वह कोई इतना बड़ा मुद्दा नहीं है वह सेल्फ डेक्रेशन फॉर्म से इससे काम हो जाता है उसमें सब आपके द्वारा यह बोला जाएगा कि हा मैं मानता हूं मेरी सेल्री मेरी फैमिली की सेल्री इतनी है जिसके नाम पे भी अपलाई कर रहे हो तो इसमें को धार किसी योजना या किसी फॉर्म के ऊपर अगर आपको इन्परमेशन चाहिए हो तो कमेंट बॉक्स ने कमेंट कर देना है थैंक यू सुमाट